नमस्कार, मेरा नाम है निशा और आप सभी का हमारे चैनल SM NEWS में स्वागत है। आज हमारे साथ है फौजी जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष राम महल मलिक जी। तो हम उनसे पूछना चाहेंगे सर कि सफाई के नाम पर हमारे देश में अरबों खरबों रुपए खर्च किए जाता है, फिर भी हमारे देश के अंदर सफाई ज़रा भी दिखाई नहीं देती, तो आप इस पे क्या कहना चाहेंगे?
निशा, बहुत ही कड़वा सवाल है आपका। सफाई के नाम पर सफाई तो हो रही है देश में, मतलब वो गलत चीज़ों की सफाई हो रही है, बैंकों की सफाई हो रही है, नोटों की सफाई हो रही है। आपका जिस सफाई की तरफ ध्यान है उस सफाई की तरफ ये, ये एक्चुअली वो सफाई जो है निशा, मैं आपको सच्चाई बताऊं, आज ये जो सरकार बैठी है पिछले पाँच साल इसने पूरे किए हैं, इन्होंने आते ही एक स्वच्छता अभियान के नाम से एक शुरू किया था इन्होंने, और नारा था इनका swachh bharat का। swachh bharat अगर हो जाता है तो ये हमारे लिए बहुत खुशी की बात है, लेकिन शायद ये समझते हैं कि हम गलियों में और सड़कों पर झाड़ू लगाएंगे भारत स्वच्छ हो जाएगा। नहीं, ये इनका गलत ख्याल है, और वो भी ढंग से नहीं लग रहे हैं, एक्चुअली वो भी नहीं लग रहे हैं। ये तो स्वच्छता के नाम से इन्होंने कॉर्पस बहुत बड़ा फंड इकट्ठा किया है और उस फंड का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, ये सफाई करना नहीं चाह रहे हैं। अगर सचमुच हमने देश को स्वच्छ बनाना है, भारत को स्वच्छ बनाना है, तो हमें वो झाड़ू राजनीति में लगानी होगी। जिस दिन राजनीति में झाड़ू लग जाएगी उस दिन सफाई अपने आप हो जाएगी। और सफाई के लिए ये इतने बड़े फंड की ज़रूरत नहीं है। ये जो फंड आपने सही कहा निशा, करोड़ों अरबों रुपए इस पर खर्च हो रहे हैं, बहुत बड़ा खर्चा हुआ है। अगर इनका सही, सही मायने में इनसे डिटेल पूछी जाए तो इनके पास जवाब नहीं मिलेंगे सरकार को। कहाँ की स्वच्छता दिखा दो मुझे, हम तो सड़कों पर चलते हैं, जगह जगह बदबू आ रही है, जगह जगह कचरा पड़ा है, तो कहाँ की सफाई कर रहे हैं? तो बहुत अच्छा सवाल है आपका। ये सफाई बैंकों की कर रहे हैं, नोटों की कर रहे हैं, ये देश की इसकी सफाई जो है ना गलियों की सड़कों की नहीं कर रहे हैं, ये सिस्टम की सफाई कर रहे हैं। हर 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 एजेंसी को इन्होंने साफ़ कर दिया, हर संवैधानिक एजेंसी को साफ़ कर दिया, सबको अपने मुट्ठी में लेकर के बैठ गया। तो ये स्वच्छता जो अभियान स्वच्छता के नाम से जो चलाया नहीं ये बहुत बड़ी धांधली है। ये कोई सफाई देश की, यानी कि वो स्वच्छ नाम से सफाई नहीं है, ये दूसरे तरीके से सफाई कर रहे हैं देश की।
तो अगर सर जो हमारी सरकार ने जो ये एक चला रखा है, एक मिशन चला रखा है स्वच्छता भारत, तो ये स्वच्छता तो दिखाई देती नहीं, जिसकी वजह से लोग भी बीमार हो जाते हैं, बीमारी की वजह से उनका इलाज नहीं हो पाता सही से, तो वो उनकी डेथ भी हो जाती है। तो सरकार को ये सही से करना चाहिए।
निशा, बिल्कुल आपने सही कहा है। और ख़ास करके आप दिल्ली में देखिए, मैं दिल्ली की, आप मेरे साथ चलिए, एक सरकार का नुमाइंदा आएगा, मैं दिखाऊंगा कितनी गंदगी दिल्ली के अंदर भरी हुई है आज। और सब अपना अपना जो, जो है ना गोटियां फिट कर रहे हैं कि हम सफाई करा दी, स्वच्छता अभियान है बहुत बड़ा है, बड़े बड़े इन्होंने एम्बेसडर बनाए हैं, उनके ऊपर भी नाजायज़ खर्चा हो रहा है, कोई ज़रूरत नहीं है। मैं तो कह रहा हूँ राजनीति को साफ़ कर दो, ये सफाई के ऊपर आपको पैसा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये खुद ब खुद साफ़ हो जाएगा। क्योंकि आज आपके घर के सामने से अगर मैंने सफाई कर दिया, अपने घर के आगे किया, आपके घर के आगे भी किया, दो दिन चार दिन के बाद आप खुद ब खुद सोचेंगे कि यार ये बुजुर्ग आदमी मेरे घर के आगे सफाई करता है, क्यों ना मैं खुद करूं, तो ये अपने आप हो जाएगा। ये कोई इसमें पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। हम एक दूसरे को देख करके खुद हमारी अंदर की जो है मेंटलिटी हमारी सही होनी चाहिए, हमारे सोचने का तरीका सही होना चाहिए, हमारे जो नीयत है वो सही होनी चाहिए। फिर सफाई में पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। ये तो सफाई के नाम है, सिर्फ सिर्फ सफाई स्वच्छता का इनका नाम है। ये सचमुच में देश की सफाई इस तरीके से नहीं, ये गलत तरीके से सफाई कर रहे हैं। और अगर ये चलता रहा, मैं समझता हूँ ये स्वच्छता अभियान इनका तुरंत रोक देना चाहिए। नाजायज़ पैसा इस पर बर्बाद हो रहा है। सफाई तो वैसे ही हो जाएगी, हर आदमी चाहेगा अपने घर को साफ रखेगा, अपने आप को, अपने इर्द गिर्द का सब साफ करेंगे। लेकिन इन्होंने तो एक पैसा बनाने का तरीका है, इस पर दुनिया भर के एम्बेसडर लगा रखे हैं, दुनिया भर का पैसा खा इसमें खा रहे हैं, इनको खूब लूट रहे हैं, ये देश को लूट रहे हैं स्वच्छता के नाम से। स्वच्छता कहीं हो नहीं रही है।
तो हमारे देश के प्रधानमंत्री है, वो भी सड़कों पे झाड़ू लगाते हुए अपने आप को दिखाते हैं, तो इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
निशा, मुझे हंसी आ रही है आपके इस सवाल के ऊपर। आप सही कह रहे हैं, प्रधानमंत्री झाड़ू लगाते हुए आपने कई बार देखा होगा। और अभी हाल का मैं आपको एक उदाहरण बताता हूँ, आप ताजुब करेंगे। हमारे चाइना के राष्ट्रपति महोदय आए थे महाबलीपुरम में, और वहाँ उनसे मिलने मिलाने के बाद, वो प्रोग्राम पूरा करने के बाद प्रधानमंत्री महोदय ने वहाँ एक फाइव स्टार होटल के किनारे, उधर समुद्र के किनारे, इन्होंने एक ऐसा ड्रामा किया है। एक्चुअली तो हमारे प्रधानमंत्री ना, ये प्रधानमंत्री के काबिल नहीं, ये ड्रामा करने के काबिल हैं। इनको तो कहीं स्टेज स्टेज शो वगैरह करने चाहिए, उसमें बड़ा अच्छा पैसा कमा सकते हैं ये, क्योंकि राज ऐसे नहीं चलता, प्रशासन ऐसे नहीं चलता है, ये तो ड्रामे करते हैं हमेशा। इन्होंने वहाँ क्या ड्रामा किया है निशा, इन्होंने पहले तो पूरे एरिया का सिक्योरिटी चेक करवाया है, पूरे कहीं कोई चीज़ गलत चीज़ वहाँ ना पड़ी हो, पूरे एरिया का सिक्योरिटी चेक हुआ, क्या उसमें पैसे नहीं लगे हैं। उसके बाद इन्होंने साफ़ सुथरा कचरा मंगवाया, वो कचरा वहाँ पर फेंका गया है। फिर वहाँ पूरी मीडिया की तैयारी हुई है, बहुत बड़ी मीडिया की स्टेज वहाँ पर बनाई है, मीडिया की पूरी टीम वहाँ पर बनाई है, बड़े बड़े पावरफुल कैमरे लगाए हैं। और उसके बाद प्रधानमंत्री महोदय, जो कि ड्रामेबाज ज़्यादा हैं, प्रधानमंत्री कम हैं, उन्होंने उस कचरे को बिनना शुरू किया है पॉलीथीन लेकर के। पहली बात तो यहाँ तो उन्होंने नारा लगा रखा है कि जिसके हाथ में पॉलीथीन नजर आ जाए उसको छः महीने की कम से कम जेल है। तो क्या प्रधानमंत्री को छः महीने की जेल होगी क्या? या वो अपने आप को भेजेंगे तो छः महीने की जेल के लिए? क्योंकि उनके हाथ में पॉलीथीन हमने देखा है, पूरे देश ने देखा, पॉलीथीन था उनके हाथ में, पॉलीथीन को वो बैन कर दिया है, तो क्यों है उनके हाथ में पॉलीथीन? और उस उसी पॉलीथीन में वो पूरा कचरा जो फेंका गया था उसको वो उठा के लाए हैं। निशा, ये ड्रामा नहीं तो और क्या है? ये प्रधानमंत्री को वो कचरा उठाने के लिए, अरे उतने देश उतनी देर में जो एक घंटा उस पर लगाया है, उतनी देर में देश का कुछ और काम करते, कोई बढ़िया काम करते, देश के बारे में सोचते, उसको देश को आगे बढ़ाते। ये, ये इसको तो सस्ता सा मजदूर उठा देगा। पहली बात तो वो कचरा फेंका क्यों गया, एक तो उसमें मजदूरी खराब की, और जो कचरा, अच्छा जो कचरा वहाँ दिखाया है, मान लीजिए ये यूँ कहेंगे कि नहीं वो पहले से कचरा था, तो अगर पहले से कचरा था तो श्रीमान ने पाँच साल क्या किया? वो तो पाँच साल स्वच्छता का अभियान चला रहे थे, तो वो गंदगी कहाँ से आ गई? मैं देखिए निशा, मैं दोनों तरफ से सवाल कर रहा हूँ। हो सकता है वो ये कहेंगे कि हमने ये फेंकवाया नहीं है, पहले से था, तो क्यों था वो? आप पाँच साल चौकीदारी कर रहे थे, उस स्वच्छता का अभियान चला रहे थे, दुनिया भर का अरबों रुपया खर्च कर दिया, तो ये कचरा वहाँ से क्यों आया? इसकी इंक्वायरी बिठाइए, इसकी पड़ताल करिए, वो किसकी वहाँ की जिम्मेवारी थी सफाई कराने की, और वो क्यों सफाई नहीं हुई, वो कचरा वहाँ पर क्यों रह गया? तो मैं दोनों तरफ से, मैं तो कहता हूँ इन्होंने फेंकवाया है, अगर वो इसको नहीं मानते तो कचरा आया कहाँ से, क्यों था, साफ क्यों नहीं हुआ? ऐसा बहुत दुखद है ये। देश का प्रधानमंत्री नाटक करता है सफाई के, अरे प्रधानमंत्री झाड़ू लगाने के लिए थोड़ी होता है, ये ड्रामे कर रहे हैं। तो ये बहुत दुखद है और ये चीज़ें मैं तो समझता हूँ इस देश को दुर्भाग्य इस देश का कि बहत्तर साल में एक ऐसा ड्रामेबाज प्रधानमंत्री मिला, झूठा प्रधान जो सिर्फ ड्रामे करता है, जनता की मेंटेलिटी को कैसे उनको बेवकूफ़ बनाना है, बस यही आता है उसको, सारी ज़िंदगी उन्होंने यही किया है। तो ये बहुत दुखद है निशा, बहुत दुखद है।
तो सर जो हमारे प्रधानमंत्री उन्होंने ये सफाई के लिए मीडिया बुलाई है, पहले सफाई कराई, सिक्योरिटी चेक कराई, उसके लिए बहुत पैसा खर्च हुआ होगा।
तभी तो मैं कह रहा हूँ निशा, इतना पैसा खर्च किया है और उसके बाद अपना उन्होंने वो कचरा बिना है, इतना पैसा वैसे लगाते किसी चीज़ पर तो कुछ काम आगे बढ़ते, गरीब क्यों देते, गरीब की दो रोटी चलती, चार दिन तो रोटी खाता वो। ये अननेसेसरी, ये हर जगह ऐसा ही कर रहे हैं, हर जगह ऐसा ही कर रहे हैं। अब ये टॉपिक दूसरा है आपका, लेकिन मैं वैसे बता दूं, ये कुछ दिन पहले अमेरिका में जा कर के अननेसेसरी देश का पैसा बर्बाद करके आगे, उनके उनके नेता का प्रचार करके आगे, ये क्या है ये निशा? अरे वो पैसा गरीबों पर लगाओ ना, ये देश को लूटने में लगे हुए हैं, बिल्कुल देश को लूटने में लगे हैं और कोई इकोनॉमी इस तरीके से सुधरने वाली नहीं है, बहुत बुरा हाल है। तो ये कोई स्वच्छता अभियान इस तरीके से कामयाब होने वाला नहीं है निशा, बहुत दुखद है।
धन्यवाद सर ने हमारे चैनल से बात की। सर आपका धन्यवाद।
धन्यवाद निशा, जय हिंद।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।